जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग अध्ययन करेंगे क्लास ट्वेल्थ में जो हम लोग chitra prakashan से मैथ में कर रहे हैं, हम लोग सदिश बीजगणित पढ़ रहे हैं ना। आज हम लोग जो है अध्ययन करेंगे 10.3। आपको बता दें कि 10.2 को हम लोगों ने कंप्लीटली खत्म कर लिया है। 10.2 से ही रिलेटेड है, पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट इसमें 10.2 का ही है। 10.2 का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया तो ये भी आपको क्लियर हो जाएगा। बस कुछ एक्स्ट्रा चीजें हैं वो आपको बताते हैं। एक्स्ट्रा चीज क्या है? एक्स्ट्रा चीज है जैसे परिणामी। तो परिणामी आप लोगों ने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा है, वो भी फिजिक्स में। परिणामी, परिणामी का मतलब होता है जैसे आर है, ठीक है, आर को लिखते हैं परिणामी। और ये हमारे पास फार्मूला होता है A square plus B square plus two A B cos theta, ठीक, ये होता है परिणामी। जब हम लोग कोण निकालते हैं, ठीक, कोण यानी दूरी के लिए, दूरी के लिए तो हम लोग क्या करते हैं, उस समय टेन थीटा ज्ञात करते हैं। ध्यान रखना कि ये हम लोगों ने क्लास इलेवेंथ की फिजिक्स में हम लोगों ने इसका अध्ययन किया है। आपको पता है कि क्लास इलेवेंथ की जो फिजिक्स है ना बहुत इंपॉर्टेंट है इस एक्सरसाइज के लिए। वैसे ये एक्सरसाइज ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी नहीं है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए, ठीक है, नॉर्मल आपको बताना था इसलिए हम इस एक्सरसाइज को बता रहे हैं। वैसे बोर्ड एग्जाम के लिए ये मान लो कि बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक, तो इसको हम लोग नॉर्मली अध्ययन कर सकते हैं। इसलिए आपको पहला क्वेश्चन क्या है, पहला क्वेश्चन है कि किसी पिंड के दो वेग, किसी पिंड के दो वेग 10 मीटर प्रति सेकेंड तथा 24 मीटर प्रति सेकेंड दो परस्पर लंबवत दिशाओं में हैं। एक सदिश आरेख बनाकर पिंड का परिणामी वेग ज्ञात कीजिए। परिणामी हम लोगों ने 10.2 में आपको परिणामी सिखाया था। परिणामी के मतलब है घूम के जाना और एक डायरेक्ट जाना, तो डायरेक्ट जाना आपका परिणामी होता है। क्लियर। जैसे इनका कहना क्या है, इनका कहना है कि किसी पिंड के दो वेग 10 मीटर प्रति सेकंड और 24 मीटर प्रति सेकंड दो परस्पर लंबवत दिशाओं में, लंबवत, ये दोनों एक दूसरे के लंबवत है। लंबवत के लिए आपको बता देते हैं कि इस प्रकार से जब भी लंबवत, जैसे फिजिक्स में आपको हमने पढ़ाया था ना, फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम, बाएँ हाथ के नियम, तीनों एक दूसरे के लंबवत होते हैं, आपको याद है ना। तो लंबवत का मतलब क्या होता है, जैसे ये एक दूसरे के लंबवत है, इस प्रकार से लंबवत है, इस प्रकार से लंबवत है। अगर आपके पास ये 10 मीटर पर सेकेंड है और एक क्या है 10 मीटर पर, पर सेकेंड, एक 24 मीटर पर सेकेंड, तो फिर ये आपके पास 24 मीटर पर सेकेंड है, ठीक। अब परिणामी किसे कहते हैं, परिणामी कहते हैं इसे, इस प्रकार से परिणामी। मतलब जैसे मान लो कि आप यहां से चलना प्रारंभ कर रहे हो और यू जा रहे हो, फिर यू जा रहे हो और एक डायरेक्ट यू जा रहे हो, ठीक। इसे नाम दे दो ए, इसे नाम दे दो बी, इसे नाम दे दो सी। पहले आप ए से बी जा रहे हो, बी से सी जा रहे हो और एक ए से डायरेक्ट सी जा रहे हो, तो ये परिणामी हो गया, इसे कहते हैं आर, ठीक। और परिणामी आर बराबर आपके पास क्या होता है, ध्यान रखना। अब यहाँ पर थीटा जब हो तो A square plus B square plus two A B cos theta, अगर थीटा ना हो तो उस कंडीशन में हम लोग परिणामी कैसे निकालते हैं, आर बराबर अंडर रूट दस का वर्ग प्लस चौबीस का वर्ग, आर बराबर अंडर रूट दस का वर्ग आपके पास हो जाएगा सौ, चौबीस का वर्ग होता है पाँच सौ छिहत्तर, और ये हो जाएगा आर बराबर, ये हो जाएगा अंडर रूट में छह सौ छिहत्तर जो कि छब्बीस का वर्ग है। तो इसका परिणामी क्या है, छब्बीस मीटर पर सेकेंड। तो परिणामी क्या है, छब्बीस मीटर पर सेकेंड, ठीक। जैसे दूसरा क्वेश्चन आपके पास, तो यदि दूरी की बात की जाए तो दूरी आप लोग कैसे निकालोगे? देखो दूरी निकालने के लिए आपको तरीका बताते हैं। दूरी आप लोग ऐसे निकालोगे टेन थीटा से, हाँ। दूसरा नहीं, देखो अभी दूरी देखो कैसे देखोगे। टेन थीटा बराबर हमारे पास फार्मूला क्या होता है, लंब बटे आधार, ठीक, लंब बटे आधार। तो देखो यहाँ पर लंब बटे यानी टेन थीटा बराबर लंब क्या है दस, आधार क्या है चौबीस, ठीक, आधार क्या है चौबीस। एक काम करते हैं हम लोग, यहाँ पर एग्जैक्ट यहाँ पर दस ले लो, इस पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, ये तो वही, यहाँ पर दस ले लो और यहाँ पर चौबीस ले लो, तो हमारे पास मान निकल आएगा, नहीं तो फिर मान माइनस में हो जाएगा, दिशा माइनस में कभी करते ही नहीं हम लोग। तो यह हो जाएगा लंब बटे आधार चौबीस बटे दस, तो टेन थीटा बराबर ये हो जाएगा दो दशमलव चार। अगर यहाँ दस करेंगे और यहाँ पर हम लोग चौबीस करेंगे तो जीरो दशमलव में आ जाएगा ना, तो जब जीरो दशमलव में आ जाएगा तो फिर टेम माइनस हो जाएगा। तो दिशा हम लोग दिशा दूरी कभी माइनस करते नहीं है। अब ये आपको थीटा बराबर आप लोग टेन इनवर्स दो दशमलव चार कर सकते हो, ठीक। ये आपके पास दिशा ऐसे ज्ञात करोगे। अगर आप लोग एग्जैक्ट मान निकालना चाहोगे तो फिर आपको मोबाइल का सहारा लेना होगा, क्योंकि तभी आप लोग इसको निकाल पाओगे, क्योंकि टेन थीटा बराबर ये लगभग टेन सड़सठ के आसपास का मान है, टेन से टेन कैंसिल, थीटा बराबर सड़सठ अंश, ठीक, ये है। अब कैसे याद रखोगे, हम लोग जानते हैं टेन साठ का मान क्या होता है, टेन साठ का मान अंडर रूट तीन, टेन साठ का मान जो है, टेन साठ का मान है अंडर रूट तीन, अंडर रूट तीन मतलब एक दशमलव सात तीन दो, तो एक दशमलव सात तीन दो टेन साठ, तो इसका मतलब टेन साठ से अधिक है। और टेन पैंतालीस का इसीलिए हम लोग जान चुके हैं, टेन पैंतालीस नहीं, टेन साठ का मान अंडर रूट तीन और एक दशमलव सात तीन दो होता है। इसके अकॉर्डिंग हम लोग जान चुके हैं कि ये सड़सठ या अड़सठ के आसपास है। दूसरा, दूसरे क्वेश्चन में यह है कि एक चालक, ठीक है, एक चालक किसी हवाई जहाज को 200 किलोमीटर प्रति घंटा की वेग से उत्तर दिशा में उड़ा रहा है। सबसे पहले आपको दिशा के बारे में बताते हैं दूसरे नंबर में। देखो इस प्रकार से हम लोग दिशा बनाते हैं, ठीक, इस प्रकार से ये हमारे पास होता है ईस्ट, ये हमारे पास वेस्ट, ये नॉर्थ, ये साउथ, जो 10.1 में बता दिया था हमने। ये हमारे पास है पूरब, ये हमारे पास है पश्चिम, ये हमारे पास है उत्तर और ये हमारे पास है दक्षिण। ठीक, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। अब इनका कहना क्या है, इनका कहना है कि किसी चालक हवाई जहाज 200 किलोमीटर प्रति घंटा की वेग से उत्तर दिशा में उड़ा रहा है, मतलब 200 किलोमीटर प्रति घंटा की वेग से, तो ये यहाँ पर उड़ा रहा है 200 किलोमीटर। एक काम करते हैं, इसको पहले चेंज कर लेते हैं, 200 किलोमीटर, तो 200 इंटू किलोमीटर प्रति घंटा है ना, किलोमीटर प्रति घंटा, तो आप लोग लिखोगे 200 इंटू एक हजार, यानी किलोमीटर को मीटर में बदल लिया हमने, घंटा को बना लिया मिनट और मिनट को बना लिया सेकेंड, एक जीरो दो जीरो, एक जीरो दो जीरो कैंसिल, तो ये हो गया आपके पास दो हजार बटे छः इंटू छः, ये आधा करो तो एक हजार और ये आधा करो तीन, ये आधा करो तो पाँच सौ, ये आधा करो तो तीन, तो पाँच सौ बटे नौ मीटर पर सेकेंड। इसके बाद, इसके बाद इनका कहना है कि 80 किलोमीटर प्रति घंटा की पूरब की ओर, तो यहाँ पर उत्तर की ओर ये है 200 किलोमीटर प्रति घंटा और पूरब की ओर है 80 किलोमीटर प्रति घंटा। इसको भी चेंज कर लो, इसको भी जब चेंज करेंगे तो 80 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो मतलब 80 इंटू एक हजार बटे साठ इंटू साठ, एक दो एक दो जीरो, तो ये हो गया 800 बटे छः इंटू छः, आधा करो तो 400, ये तीन, आधा करो तो 200, ये तीन, तो ये हो गया 200 बटे नौ। अब देखो ये परिणामी उन्होंने पूछा है हमसे, तो परिणामी ये हमारे पास परिणामी है, ये हमारे पास परिणामी होता है, ये हमारे पास, तो हम लोग नामकरण कर देते हैं, यहाँ का नाम देते हैं ए, यहाँ का नाम देते हैं बी और यहाँ का नाम देते हैं सी, और ये हमारे पास परिणामी आर. आर जब ज्ञात करेंगे तो आर बराबर हम लोग क्या करेंगे, आर बराबर आप लिखो अंडर रूट में, ये लिखो आप लोग पाँच सौ बटे नौ का वर्ग, पाँच सौ बटे नौ का वर्ग प्लस दो सौ बटे नौ का वर्ग, दो सौ बटे नौ का वर्ग, तो आर बराबर ये हो जाएगा पाँच सौ, पाँच का वर्ग पच्चीस, एक दो तीन चार जीरो बटे नौ का वर्ग इक्यासी, ये हो गया दो सौ का वर्ग चार चार चालीस हजार बटे इक्यासी। ठीक, तो आर बराबर ये हो जाएगा आपके पास चार जीरो चार जीरो, चार जीरो हो गया कॉमन, तो चार जीरो बाहर निकालोगे अंडर रूट से निकलेगा दो जीरो के रूप में, इक्यासी इक्यासी कॉमन, तो अंडर रूट से निकालोगे तो ये निकलेगा नौ के रूप में, ये बचा पच्चीस प्लस चार, तो आर बराबर ये हो जाएगा सौ बटे नौ इंटू ये हो जाएगा अंडर रूट उनतीस। अब एक काम करना होगा आपको, अंडर रूट उनतीस को निकालोगे, अंडर रूट उनतीस को कैसे निकालोगे आप लोग जानते हो, कि पाँच को निकालते हैं, पच्चीस को निकालते हैं हम लोग पाँच के रूप में, मतलब पाँच से ज़्यादा ही है, लगभग पाँच दशमलव के आसपास है ये, ठीक। तो हम लोग अंडर रूट उनतीस को निकालेंगे तो ये पाँच दशमलव के आसपास है, तो हम लोगों ने क्या कर लिया, ये हो गया सौ बटे नौ इंटू पाँच दशमलव तीन आठ अंडर रूट उनतीस का मान हो गया। दशमलव हटा के हम लोगों ने दो जीरो बढ़ा लिया, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल कर लिया। आर बराबर पाँच सौ अड़तीस बटे नौ, पाँच सौ अड़तीस बटे नौ। अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर, ये हमारे पास किसमें है, मीटर पर सेकेंड में, इसको किलोमीटर में बदलो तो पाँच सौ अड़तीस बटे नौ। एक और आपको तरीका बताते हैं, एक तरीका आपको ये है कि जब हम लोग किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकेंड बनाते हैं, किलोमीटर मीटर पर सेकेंड, तो पाँच बटे अठारह का गुणा करते हैं, और किलोमीटर प्रति घंटा बनाने के लिए अठारह बटे पाँच का गुणा करते हैं। तो हम लोग इसमें गुणा कर लेंगे हम लोग अठारह बटे पाँच का, अठारह बटे पाँच काटो, नौ दूनी अठारह गुणा करो, आर बराबर आठ दूनी सोलह बचा एक, तीन दूनी छः और एक सात, पाँच दूनी दस बटे पाँच, तो आर बराबर पाँच दूनी दस, फिर पाँच एकम पाँच बचा दो छब्बीस, पचम पच्चीस और बचा एक, पाँच दूनी दस। या आप लोग कह सकते हो परिणामी बराबर आप लोग दो सौ पंद्रह दशमलव दो या फिर दो सौ सोलह को डायरेक्टली खत्म कर लो यहाँ पर, ठीक, दोनों में से कोई भी कर सकते हो आप लोग परिणामी, ठीक है। अब देखो आपका इसमें दिशा की बात कही है क्या, इसमें और भी है। यह भी ज्ञात कीजिए कि उड़ने के लिए दस मिनट के बाद हवाई जहाज कितनी दूरी पर होगा, उड़ने के बाद हवाई जहाज कितनी दूरी पर होगा, ये भी इनका कहना है कितनी दूरी पर होगा। तो दूरी बराबर, ये तो हमारे पास, तो दूरी बराबर हमारे पास फार्मूला क्या होता है, दूरी बराबर चाल इंटू समय। तो दूरी बराबर चाल इंटू समय, तो दूरी बराबर, दूरी को मैं एक्स लिख रहा हाँ, चाल क्या है हमारे पास, ये निकला 216। समय हमारे पास कितना दिया गया है, समय पर हमारे पास 10 मिनट दिया गया है, 10 मिनट है तो मिनट को हम लोगों ने घंटे बदल लिया, इससे काटा हम लोगों ने, तो यक्स बराबर छह से भाग लगाओ, छह तिया अठारह और तीन छत्तीस, तो दूरी हमारे पास क्या है, दूरी हमारे पास है 36 किलोमीटर। अगर इसमें दिशा ज्ञात करोगे, क्या दिशा की बात कही गई है इसमें, कितनी दूरी पर, अगर दिशा ज्ञात करोगे तो दिशा कैसे ज्ञात करोगे, दिशा ज्ञात करो टेन थीटा से, टेन थीटा से। तो टेन थीटा बराबर लंब बटे आधार। लंब क्या है? 200 आधार क्या है हमारे पास? 80 तो ये हो जाएगा 200 बटे अस्सी। एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल करो और इसे 10 बना दो और इसे चार बना दो, इसे पाँच बना दो, इसे दो बना दो। तो टेन थीटा बराबर ये हो जाएगा दो दशमलव पाँच। और दो दशमलव पाँच का मतलब हमारे पास अभी तो हम निकाला था हम लोगों ने, दो दशमलव चार दशमलव पाँच का मतलब ये सड़सठ के आसपास है, ठीक? सड़सठ के आसपास है ये तो इसी को हम सड़सठ कर ले, थीटा बराबर हमारे पास सड़सठ अंश, ठीक? सड़सठ अंश। अब इसमें अगर आप लोग चेंजमेंट करोगे तो और अंतर आ जाएगा, कैसे? जैसे मान लो कि आप लोगों ने 80 को ऊपर रख लिया 200 को नीचे रख लिया तो उसके लिए दूसरा आंसर आ जाएगा, ठीक? तो इतने का शॉर्ट करो। क्वेश्चन नंबर तीन में इस प्रकार से कि तीन न्यूटन तथा नौ न्यूटन के दो बल एक कण पर क्रिया कर रहे हैं, जिनके बीच का कोण 120 अंश है। इन बलों के परिणामी का परिणाम तथा दिशा भी ज्ञात कीजिए। दो, दोनों चीज़ इनका कहना है कि दोनों चीज़ ज्ञात करके दीजिए। सबसे पहले तो तीसरा नंबर है तीन न्यूटन और दस न्यूटन। हाँ तो तीसरा नंबर में हम लोग कहेंगे एफ़ बराबर हमारे पास है तीन न्यूटन का बल और एफ़ टू बराबर हमारे पास है दस न्यूटन का बल। ठीक है, और इनका कहना है कि बलों के परिणामी का परिणाम ज्ञात कीजिए। परिणामी को लिखते हैं हम लोग आर से, तो आर बराबर इनका कहना है ज्ञात कीजिए। देखो 120 अंश का कोण यू होता है, यू, ठीक। ये हमारे पास कितने अंश का है? 120 अंश पर है ये। और यहाँ पर दो बल है, यहाँ पर एक है हमारे पास तीन न्यूटन, एक है नौ न्यूटन। तो यहाँ पर मान लो कि यहाँ पर जो बल है ये हमारे पास तीन न्यूटन का बल है और ये हमारे पास नौ न्यूटन का बल है, ठीक। और इसका परिणामी, परिणामी हम लोग इस प्रकार से दिखाते हैं। परिणामी, परिणामी हमारे पास क्या है? आर. इसको वेक्टर में दिखाना है ऐसे इस प्रकार से, तभी हमारे पास ये परिणामी है ये सही, क्योंकि हम लोग जब ए से बी पहुंचेंगे और फिर बी से सी जाएँगे और एक ए से सी जाएँगे, तब हमारे पास ये परिणामी है। अब परिणामी के लिए अभी हम लोगों ने फार्मूला आपको बताया था हमने, आर बराबर हमारे पास क्या होता है कि अंडर रूट में A square plus B square plus two A B cos theta. Reason है इसलिए ये लेना पड़ रहा हमें क्योंकि अब की बार थीटा का मान है हमारे पास, क्योंकि थीटा का मान हमारे पास क्या है, थीटा का मान अब की बार है 120। यहाँ पर रखो आर के जगह, आर बराबर अंडर रूट में ए स्क्वायर, मान लो ए ए हमारे पास है तीन का स्क्वायर नौ, बी स्क्वायर तो नौ का वर्ग इक्यासी, टू थ्री नाइन, अब कॉस एक सौ बीस, ठीक। तो आर वेक्टर बराबर अंडर रूट ये जुड़कर हो गया आपके पास नब्बे प्लस ये हो जाएगा तीन दूनी नौ तो सत्ताईस दूनी चौवन, और कॉस 120 का मान माइनस एक बटे दो, ठीक है, ये काटो तो सत्ताईस, तो आर वेक्टर बराबर ही हो जाएगा आपके पास नब्बे माइनस सत्ताईस, तो घटा दो आप लोग, जब घटाओगे तो दस से आपके पास तीन, आठ से छः तिरसठ, आर बराबर। अब देखो आठ अट्ठे चौसठ, तो ज़्यादा हो जाएगा, तो इसका इसका मतलब है सात के वर्ग के आसपास है, सात दशमलव नौ के वर्ग के आसपास है, क्योंकि ये लगभग आठ के ही तो आसपास है, आठ आठ चौसठ। तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, इसको लिखेंगे हम लोग सात दशमलव नौ के आसपास, ठीक। किसमें है हमारे पास, न्यूटन में, तो ये भी न्यूटन में है। परिणामी दिशा भी ज्ञात करने के लिए कही गई क्या इसमें, दिशा ज्ञात करोगे? आ, हाँ दिशा भी ज्ञात कीजिए। अब तो आपकी बार दिशा के लिए फार्मूला चेंज हो गया, क्योंकि यहाँ पर आपके पास ये लंब नहीं है, ठीक। तो देखो यहाँ पर हम लोग दिशा के लिए फार्मूला क्या होता है हमारे पास, दिशा के लिए टेन थीटा के लिए हम लोगों ने क्लास इलेवेंथ में पढ़ा था हम लोगों ने कि टेन थीटा बराबर एफ वन साइन थीटा बटे एफ, ध्यान रखना एफ वन साइन थीटा बटे F one plus F two cos theta. अब देखो यहाँ पर टेन थीटा को टेन थीटा लिखो, हाँ, और बराबर एफ टू की जगह लिखोगे आप लोग नौ और साइन एक सौ बीस बटे एफ वन की जगह तीन प्लस नौ इंटू कॉस एक सौ बीस, टेन थीटा बराबर नौ साइन एक सौ बीस का मान अंडर रूट तीन बटे दो, तीन और नौ कॉस एक सौ बीस का मान माइनस एक बटे दो, तो माइनस क्या कर लिया हमने, तो टेन थीटा बराबर हो जाएगा नौ अंडर रूट तीन बटे दो बटे तीन दूनी छः, नौ से छः घटाओ तो माइनस तीन बटे दो, दो से दो कैंसिल, तीन त्रिका नौ, तो टेन थीटा बराबर हो जाएगा माइनस तीन अंडर रूट तीन, इसको उधर भेजो तो थीटा बराबर हो जाएगा टेन इनवर्स माइनस तीन अंडर रूट तीन। ये आंसर रख सकते हो आप लोग, या फिर इसको ऐसे कह सकते हो कि इसको जब मान निकालोगे तो थीटा बराबर टेन इनवर्स, नहीं टेन इनवर्स नहीं, तो टेन अंडर रूट तीन जो है टेन साठ का मान है और इसमें तीन का गुणा लगभग है, तो हम लोग कहेंगे लगभग ये एक सौ एक के अंश के आसपास है। अब देखो क्वेश्चन नंबर आप लोग चार यानी आखिरी है। अगर बुक में आपके और भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कर दीजिएगा, ये आखिरी है इसमें, ठीक है। हाँ तो देखो आखिरी में आपके पास ये है, एक कण पर पांच न्यूटन, चार न्यूटन, तीन न्यूटन के परिणामी बल क्रमशः पूरब, उत्तर तथा पश्चिम दिशाओं में लगे हैं। सदिश आरेख खींचकर परिणामी बल ज्ञात कीजिए। सदिश आरेख खींचकर, देखो सबसे पहले तो आप लोग दिशा ज्ञात कर लो, ये ये हम लोगों ने दिशा हम लोगों ने बना लिया। ये हमारे पास पूरब है, ये हमारे पास पश्चिम है, ये हमारे पास उत्तर है और ये हमारे पास दक्षिण है। ठीक, पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण। अब इनका कहना क्या है? इनका कहना है कि पांच न्यूटन पूरब की ओर, तो पांच न्यूटन पूरब की ओर, तो इधर जो बल है ये पांच न्यूटन का बल है। इसके बाद है चार न्यूटन पश्चिम पूरब, नहीं चार न्यूटन उत्तर की ओर है, नहीं पांच न्यूटन पूरब की ओर, चार न्यूटन उत्तर की ओर है, तो चार न्यूटन जो है ये उत्तर की ओर है और तीन न्यूटन पश्चिम की ओर है, तो तीन न्यूटन पश्चिम की ओर है। ठीक, तो अब सदिश आरेख खींचकर परिणामी बल ज्ञात कीजिए। तो परिणामी बल ज्ञात करना है इसमें। जब परिणामी बल ज्ञात करेंगे, आपको पता है कि इस अक्ष को हम लोग यक्स अक्ष कहते हैं, इसको हम लोग यक्स डैश अक्ष कहते हैं, इधर वाई कहते हैं, इसको वाई डैश। इधर एक्स का माइनस वन होता है, इसका मतलब तीन माइनस में है, ठीक, और पांच प्लस में है, तो इसका परिणामी बल जो है पांच माइनस तीन करोगे तो दो, तो मतलब कहीं ना कहीं दो प्लस में है, तो एक न्यूटन का बल और दो न्यूटन का बल, मतलब बल यहाँ पर इस प्रकार से लग रहा है, ठीक है, इस प्रकार से बल लग रहा है, और इसका परिणामी बनाएंगे इस प्रकार से, तो परिणामी को हम लोगों ने लिख लिया आर से, यहाँ का नाम करो ए बी सी। ये हमारे पास कितने न्यूटन का बल लग रहा है, दो न्यूटन का। यहाँ पर कितने न्यूटन का बल लग रहा है, चार न्यूटन का। अब हम लोग यहाँ पर पाइथागोरस की प्रमेय का प्रयोग करेंगे। पाइथागोरस की प्रमेय का प्रयोग क्यों करेंगे, क्योंकि लंबकर्ण आधार के रूप में। तो हम लोग कहेंगे परिणामी बल, तो आर वेक आर स्क्वायर, पाइथागोरस प्रमेय का रूप है ये, तो ये हो जाएगा हमारे पास थीटा तो है नहीं, तो फार्मूला यही है A square plus B square का, तो दो का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, तो आर बराबर ये हो जाएगा दो का स्क्वायर चार, चार का स्क्वायर सोलह, तो आर बराबर ये हो जाएगा अंडर रूट बीस। तो आप लोग कह सकते हो कि आर बराबर, अब देखो ये चार के वर्ग के ज्यादा, चार के वर्ग से ज्यादा है, पांच के वर्ग से कम है, तो चार दशमलव कर सकते हैं हम लोग इसमें। क्यों चार दशमलव कर सकते हैं, क्योंकि चार के वर्ग के ज्यादा है, तो हम लोग कहेंगे चार चौको सोलह, फिर बचा आपके पास चार चौको सोलह यानी चार दशमलव चार सात या चार दशमलव पाँच कर सकते हो। ये आपके पास परिणामी आ गया, ठीक, ये आ गया आपके पास परिणामी। अगर बाई चांस दिशा की बात की जाए तो दिशा आप लोग टेन थीटा से निकालोगे, तो टेन थीटा वाला लंब बटे आधार, तो चार बटे दो, लंब बटे आधार, दो दूनी चार, तो टेन थीटा बराबर ये हो गया दो। अब देखो ये टेन साठ से भी ज्यादा है, क्योंकि टेन साठ का मान एक दशमलव सात तीन दो होता है, ठीक, तो टेन साठ ज्यादा है, तो इसको अगर हम लोग नहीं मान पाता है तो इसको तो पक्षांतर कर दो, तो थीटा बराबर हमारे पास हो जाएगा टेन इनवर्स दो, इसको आंसर कर सकते हो, या कह सकते हो थीटा बराबर लगभग चौसठ अंश के आसपास है।
तो 10.3 भी खत्म, 10.4 में मिलते हैं। क्या 10.4 इंपॉर्टेंट है, एक बार अभी चेक कर लेते हैं आपका, ठीक। तो हम लोग पता तो chitra prakashan पढ़ रहे हैं हम लोग, हाँ 10.4 भी आपका इंपॉर्टेंट है, बट ये तो 10.3 है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो इसको आप लोग नॉर्मली पढ़ सकते हो, जो लेकिन ये फिजिक्स में, फिजिक्स के लिए इंपॉर्टेंट है इसलिए इसको पढ़ना चाहिए। 10.2 भी है, उसको भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिजिक्स के लिए इंपॉर्टेंट है इसलिए उसको आपको पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों हम लोग टेन पॉइंट फिर फोर में। तो आज इतना ही रखो, 10.4 मिलेंगे। अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो ले लो स्क्रीनशॉट।